यह है Poco का नया स्मार्टफोन Poco C51 जो की इंडिया में लाउंच चुका है यह एक बजट सेग्मेंट का स्मार्टफोन है इसका प्राइजिंग है यह मुझे लगता है कि 8000 रुपीज के अंडर में होना चाहिए इसका एक्जाक्ट प्राइजिंग क्या है वो मैंने वीडियो क मिलने वाला है अब यह जो वेरिंट मेरे पास है यह 4GB 64GB वाला वेरिंट है बॉक्स में यह 10 वाट का चार्जर दिया हुआ है और यह केबल दिया हुआ है यह USB to micro USB data केबल है और यह देखें यह सिम ट्रे एजेक्टर पेन तो यह लिए सिम ट्रे को मैंने एजेक्ट कर लिया है और यहां पर triple slot दिया हुआ है एक dedicated micro SD card slot इसमें है वैसे यह जो smartphone है यह 4G support के साथ में आता है इस price में आपको 5G support नहीं मिलने वाला है यह black color variant है और backside पर एक texture दिया हुआ है leather type finishing दिया हुआ है लेकिन इसकी बॉड़ी है यह plastic की बढ़ी हुई है जब आप अपनी उंगलिय है और पीछे fingerprint sensor भी दिया हुआ है यह dual camera setup के साथ में आता है और इसका डिजाइन है यह देखने से ऐसा लगता है जैसे की जो Redmi के smart phones है budget friendly smart phones उनकी तरह ही है यह दिखें यहां पर है power button volume rocker यहां पर है micro USB port audio jack base में दिया हुआ है और SIM tray यहां पर है अब यह जो handset है यह Android 13 रन कर है यह काफे हद तक बहतर है smooth है लेकिन अफकोस यह जो smartphone है यह gaming use के लिए नहीं है और high end applications भी आप इस पर इतना smoothly run नहीं कर पाएंगे तो इस handset कर जो screen है यह 6.52 inches का है यह IPS LCD display है HD plus resolution के साथ में आता है अब यह जो display है साथ में जो resolution है यह more than sufficient है day to day activities के लिए वैसे आज की ता पर तो उसके लिए यह काफी बढ़िया है और आजकल जादा करके लोग WhatsApp भी उसकर रहे हैं तो वैसे applications के लिए वैसे टाइप के usage के लिए यह जो smartphone है यह more than sufficient है performance के अगर बात करें तो मैंने इस पर entry to benchmark run किया था मुझे मिला यह score 1,2500 के आसपास अब यह जो smartphone है इसमें Mediatek Hel G36 Octa-Core processor उसके आगया है जो कि एक decent entry level processor है वैसे जो score है यह 1,00,00 के आसपास है एंटिटू score और इस पर आप games नहीं खेल पाएंगे इतना smooth experience आपको नहीं मिलने वाला है अगर यह जो एंटिटू score है तकरीबन 2,00,00 के उपर होता तो कुछ हद तक आप यह जो हैंसे इस पर game खेल पाएंगे लेकिन जैसा कि मैंने कहा score काफी low है यह definitely gaming use के लिए नहीं है और अगर आप heavy applications इस पर use करना चाते हैं तो उसके लिए भी यह नहीं है लेकिन बचों का जो schooling activities है उसके लिए काफी है अगर आप emails पनना चाते है WhatsApp, Facebook, Amazon Prime, YouTube वैसे प्रकार के content यह applications देखना चात है रियर साइट पर 8 megapixel का dual camera setup दिया हुआ है और जो front camera है वो 5 megapixel का है यह है camera का interface यहाँ पर आपको limited options मिलते हैं video आप shoot कर सकते हैं maximum जो videos है यह 1080p में आप shoot कर पाएंगे इसमें आपको stability का option नहीं मिलने वाला है मैं आपको samples आगे बताऊंगा portrait shots आपके साथ में shoot कर पाएंगे यहाँ पर जो filter options है वो available नहीं है night shots भी okay type के है social networks पर आप यह जो shots है इन्हें share कर पाएंगे और यह है मेरा selfie shot जो कि मैं इसी studio lighting में shoot कर रहा हूँ तो यह दिखे यह है selfie shot तो camera quality इसकी average level की है battery performance आपको काफी बढ़िया मिल जाएगा इसमें 5000 mAh की बैटरी है जो कि आज की तार watt का charger दिया हुआ है जो कि इस battery को charge करने के लिए समय लगाने बाला है तकरीबन दो घंटे के आसपास लग जाएंगे full charge के लिए तो यह है POCO C51 जो की इंडिया में launch हो चुका है इसका pricing क्या है उसके बारे में जानकारी मैंने video के description में दिया हुआ है अगर आप यह product खरीदना